Good morning, unique education center पर आपका स्वागत है। यह वीडियो भारत में हिमा पर्वतों से संबंधित है और दस क्वेश्चनों का सेट है। देखते हैं आपको पर्वतों के बारे में, भारत के बारे में कितना नॉलेज है। तो चलिए आप टेस्ट दीजिए और देखिए कि आप आप कितना सही कर लेते हैं। अगर दस क्वेश्चनों में नौ से दस के बीच में सही कर रहे हैं तो समझ लीजिएगा भारत में जो पर्वतों के बारे में आपकी जानकारी है बहुत अच्छी है। तो ज़्यादा समय नहीं लेगा, आप एक बार चेक कर लीजिए आपको कितना आता है और इससे नॉलेज भी बढ़ेगा, कुछ और जानकारी भी बताई जाएगी जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है। और प्लस पर्वतों से भी क्वेश्चन अक्सर आते रहते हैं, तो थोड़ा सा आपको नॉलेज भी बेहतर हो जाएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन आप ध्यान से देखें। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है? एवरेस्ट, नंगा पर्वत, नंदा देवी, कंचनजंगा। सोचिए कौन भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। आप आंसर सोचिए, उसके बाद हम आंसर बताएंगे, फिर आप आंसर मैच कराएंगे। दस क्वेश्चन है, कोशिश करिए कि सब सही हो जाए। चलिए फिर हम आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, कंचनजंगा। कंचनजंगा जो है भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। यहाँ पर थोड़ा एक क्वेश्चन कंफ्यूजन करेगा आपको। क्वेश्चन यहाँ पर दरअसल ये है कि भारत की जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है वो है केटू, जिसे गाडविन ऑस्टिन बोलते हैं, जो कि काराकोरम में है, जो कि जम्मू कश्मीर में है। अब काराकोरम ऑप्शन में है नहीं, और एक बात याद रखिएगा, जो काराकोरम है वो हिमालय की चोटी नहीं है, भारत में है लेकिन हिमालय की नहीं है। तो यहाँ पर पूछा था भारत की सर्वोच्च चोटी अगर केटू रहा होता ऑप्शन में तो केटू हो जाता, लेकिन केटू के बाद अगर कोई सर्वोच्च है तो वो है कंचनजंगा, जो कि सिक्किम में है। तो यहाँ पर केटू नहीं था, मतलब गाडविन ऑस्टिन नहीं था, तो आप कंचनजंगा को वरीयता देंगे। तो ऑप्शन डी सही है, इंपॉर्टेंट भी है और ये आपको पता भी होना चाहिए। कंचनजंगा ही सिक्किम में है, भारतीय राज्य जो सिक्किम है। अगर भारत का मैप हम ऐसे बनाएं तो ये ऐसे जाएंगे, यहाँ से उत्तराखंड अलग होगा, ये सिक्किम यहाँ मिलेगा आपको, तिब्बत के आसपास में पड़ता है। यहीं पर एक ग्लेशियर है, चोलामू ग्ले जेमू ग्लेशियर, आप नाम सुने होंगे। तो सिक्किम जो है भारत का पहले अंग नहीं था, इसे तो बाद में मिलाया गया, पहले एक अलग देश के रूप में कार्य कर रहा था। तो ये जो देख रहे हो आप कंचनजंगा, ये मैप में आप देख रहे हो, सब कंचनजंगा का ही सीन है। ये समस्त पर्वत अलग अलग लोकेशन से खींचे गए हैं, ये सब के सब कंचनजंगा है, जो कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। लेकिन ऑप्शन में जो पूछा गया था, ऑप्शन में जो पूछा गया था उसके हिसाब से कंचनजंगा होगा, क्योंकि केटू नहीं था। तो आप इसे याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ध्यान से देखें आप। क्वेश्चन है, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नत से हुई है? टेथिस, इंडो ब्रह्मा, शिवालिक, गोदावरी। सोचिए, सरल क्वेश्चन है ये भी, गलत नहीं होना चाहिए।
चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, हिमालय की उत्पत्ति टेथिस सागर से हुई है। दरअसल जहाँ आज हिमालय है, प्राचीन काल में वहाँ टेथिस सागर था। यहाँ पर देखें आप, ये देखिए, ये वाला पार्ट देख रहे हैं आप। प्राचीन काल में यह एक अनियमित आकृति थी जो पृथ्वी के चारों ओर ऐसे बना हुआ था। इसके बाद सारा जल था, तो जल वाले भाग, जो स्थलीय भाग था वो दो भागों में टूटा। ऊपर के भाग को लारेसिया बोला गया और नीचे वाले भाग को गोंडवाना लैंड बोला गया। तो गोंडवाना लैंड के भाग से ये देखो आप, भारत वाला भाग टूट के अलग हो रहा है और ये इधर आ रहा है। तो इधर का जो ये सागर था इसे ही टेथिस सागर बोला जा रहा था। तो वही टेथिस सागर है जो भारत इधर आकर इसके साथ जुड़ा है। और यहाँ पर ये देखो, ये वाला पार्ट जो दिख रहा है यही टेथिस सागर। तो भारत यहाँ से टूटा है, टूटकर इधर गया है। तो यहाँ पर जब गया तो यहाँ पर टेथिस सागर ख़त्म हो गया और एक नई आकृति उभर के आई जिसे हिमालय बोला गया है। तो इसको आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट भी है, सरल भी है। तो क्वेश्चन के हिसाब से आंसर जो था वो था हिमालय की उत्पत्ति टेथिस भूसन्नत से हुआ है। टेथिस सागर के मलबे में वलन पड़ जाने के बाद हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ है। जनरली आप पढ़े होंगे, इसको आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। क्वेश्चन ध्यान से देखें आप। क्वेश्चन है, हिमालय का पाद प्रदेश फुट हिल रीजन निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? ट्रांस हिमालय, महान हिमालय, महा लिखा है महान हिमालय, पीर पंजाल, शिवालिक। सोचिए इन चारों में से क्या आंसर है। चलिए आंसर आप सोच लिए होंगे, हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, शिवालिक के नाम से जाना जाता है। इधर देखें आप, जैसे ये मान लीजिए हम भारत का मैप बना रहे हैं छोटा सा, जैसे मान लीजिए ये भारत का मैप है, तो इसमें ये वाला पार्ट महान हिमालय का जाता है, इसके जस्ट पीछे लघु, लघु हिमालय है, उसके जस्ट पीछे शिवालिक हिमालय है। तो देखा जाए तो ये महान हिमालय ऐसे फैला हुआ है, इसके इधर से है शिवा मध्य हिमालय, फिर इसके जस्ट पीछे है शिवालिक हिमालय। तो शिवालिक हिमालय कम ऊंचा है और सबसे लास्ट में पड़ता है, इसके बाद समतल मैदान शुरू हो जाता है। इसलिए शिवालिक हिमालय को हिमालय का पाद प्रदेश या फिर पैर के स्थान वाले प्रदेश के नाम से जाना जाता है। इसीलिए, इसीलिए शिवालिक हिमालय को हिमालय का पाद प्रदेश के नाम से जाना जाता है, क्योंकि सबसे बड़ा महान हिमालय, उसके बाद लघु हिमालय, उसके बाद सबसे छोटे में या फिर कम ऊंचाई में आता है शिवालिक हिमालय। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। ऑप्शन डी सही था, पेपर में कई बार ये आ चुका है। क्वेश्चन ध्यान से देखें। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है नंदा देवी कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, नेपाल, सिक्किम। सोचें, काफ़ी सरल और काफ़ी सस्ता क्वेश्चन है।
चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, नंदा देवी उत्तराखंड में स्थित, नंदा देवी उत्तराखंड में स्थित है, ये देखिए आप, और ये ऊंचाई पर है। दरअसल पृथ्वी से औसतन 4400 मीटर की ऊंचाई पर बर्फ जमना शुरू होता है, अतः इसकी ऊंचाई भी 4400 मीटर के, के आसपास थोड़ा सा ऊपर है, अतः इस पर भी बर्फ के ग्लेशियर मिलते हैं, मतलब बर्फ इस पर जमती है। याद रखेंगे नंदा देवी कहाँ है? उत्तराखंड। तो इसका आंसर हो जाएगा बी वाला, उत्तराखंड में है नंदा देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन ध्यान से देखें, थोड़ा सा टफ हो सकता है समझने में, अगर नहीं समझ में आया तो। क्वेश्चन है बद्रीनाथ कहाँ स्थित है? कुमायूं हिमालय में, मध्य हिमालय में, हिमाद्री में, ट्रांस हिमालय में। सोचिए कहाँ पर है बद्रीनाथ? चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, कुमायूं हिमालय में। ये देखिए बद्रीनाथ, बद्रीनाथ जो है दरअसल जो भारत का मैप बनता है, ऐसे देखो आप, एक मिनट आपको बताते हैं। जो भारत का मैप बनता है वो ऐसे बनता है। अब इसमें इधर वाला जो हिमालय का पार्ट है, जो पार्ट हिमालय में टूट के गया है, एक मिनट, एक मिनट, तो इधर देखें आप कि यहाँ पर ऐसे हिमालय है, महान हिमालय ऐसे गया, इसके पी-, इसके जस्ट पीछे लघु हिमालय, फिर शिवालिक हिमालय है। तो जो कुमायूं हिमालय पड़ता है, ये जो मध्य हिमालय का जो पार्ट है, शिवालिक हिमालय का जो पार्ट उत्तराखंड में है, उसे ही कुमायूं हिमालय बोला जाता है। तो बद्रीनाथ वास्तव में उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में ही उसे कुमायूं हिमालय वाला क्षेत्र में ही बद्रीनाथ अवस्थित है, तो उत्तराखंड में है। मध्य हिमालय तो पूरा जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक मिलेगा, तो इसको आंसर नहीं ले सकते हम। हिमाद्री जो होता है बर्फों का समूह होता है, तो इसको आंसर नहीं ले सकते। ट्रांस हिमालय जो होता है वो ये काराकोरम, लद्दाख और जो जास्कर ऊपर श्रेणी में है जम्मू कश्मीर में, इन्हें ही ट्रांस हिमालय या फिर पार हिमालय के नाम जाना जाता है, तो ये भी आंसर नहीं होंगे। तो ऑप्शन पहला सही है, बद्रीनाथ कुमायूं हिमालय में है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस हिमालय चोटी को सागर माथा कहते हैं? नंगा पर्वत, धौलागिरी, माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा। सोचिए, काफी सस्ता क्वेश्चन है, सरल क्वेश्चन है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, माउंट एवरेस्ट को, माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहते हैं। एक चीज जानते रहिएगा, माउंट एवरेस्ट को नेपाली भाषा में सागर माथा कहते हैं, जबकि तिब्बती भाषा में इसे चोमोलुंगमा कहते हैं। चोमोलुंगमा, तिब्बती भाषा में चोमोलुंगमा और नेपाली भाषा में सागरमाथा। चोमोलुंगमा का अर्थ होता है पर्वतों की रानी, तो माउंट एवरेस्ट का ही नाम है। तिब्बत में चोमोलुंगमा और नेपाल में नेपाली लोग इसे सागरमाथा और इंग्लिश नाम माउंट एवरेस्ट अंग्रेज रख के गए थे और उसी नाम से हम लोग भी इसे जानते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, याद रखेंगे, सरल भी है और इम्पोर्टेंट भी है, कई फैक्ट यहाँ इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ और बता दें कि भी हाल ही में आ, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई फिर से मापी गई है और जो नई ऊंचाई आई है वो 8850 आई है, तो इसको आप याद रखेंगे। जबकि इसके पहले कितनी थी, 8848 मीटर थी, अभी 8850 मीटर है। तो दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। वर्तमान में ऊंचाई 8850 हो गई है। और एक चीज़ और बताएँ कि जो ने ये हिमालय है ये वास्तव में नेपाल में स्थित है, भारत में नहीं है, नेपाल में है, इसको आप याद रखेंगे। हिमालय का मतलब माउंट एवरेस्ट की बात कर रहा हूँ कि ये माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। और एक बात बता दें कि सिक्किम में पड़ता है कंचनजंगा, इसके बगल में मकालू पड़ता है, फिर माउंट एवरेस्ट पड़ता है, फिर मंसालू पड़ता है। तो ये आप याद रखेंगे क्रम से भी। क्वेश्चन देखिए अगला, ये भी सरल क्वेश्चन है। नंदा देवी चोटी कहाँ है? असम हिम नंदा देवी चोटी है असम हिमालय का भाग, कुमायूं हिमालय का भाग, नेपाल हिमालय का भाग, पंजाब हिमालय का भाग। सोचें, काफ़ी सरल क्वेश्चन है ये। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, कुमायूं हिमालय का भाग। अभी जस्ट पहले थोड़ी देर पहले हम आपको बताए थे कि जो कुमायूं हिमालय है वो उत्तराखंड में है। अब उत्तराखंड में ही नंदा देवी है, आप ये तो जानते हो कि नंदा देवी जो चोटी है वो उत्तराखंड में है और कुमायूं हिमालय उत्तराखंड में है। तो सिंपल सी बात है, नंदा देवी किसका भाग हो सकती है, तो ये कुमायूं हिमालय का। तो याद रखेंगे आप, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन देखें अगला, सरल क्वेश्चन है। हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकान योमा कहाँ स्थित है? बलूचिस्तान, म्यांमार, नेपाल, थाईलैंड। ये कहाँ पर है अराकान योमा? चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, हिमालय पर्वत का ही एक भाग म्यांमार में है, इसे ही बोला जाता है अराकान योमा। दरअसल हिमालय किनारों पर मुड़ गया है। एक मिनट, ये देखिए ये माउंट एवरेस्ट है, इधर देखें आप, ये हिमालय यहाँ से चलकर ऐसे गया है और यहाँ किनारे से ऐसे मुड़ा हुआ है। तो इधर म्यांमार पड़ता है ये और ये भारत का पार्ट है। तो इधर जो हिमालय का पार्ट ये मुड़ा हुआ है इसे ही बोला जाता है अराकान योमा। ये आगे आकर समुद्र में डूब के फिर से ऊपर निकला हुआ है, जिसे बोला जाता है द अंडमान निकोबार। तो याद रखेंगे अराकान योमा के नाम से जाना जाता है म्यांमार में। इधर हिमालय बोलते हैं, यहाँ पर एक गार्ज है सिंधु गार्ज, और यहाँ सॉरी दिहांग गार्ज, और इस तरफ एक गार्ज है इसे बोलते हैं सिंधु गार्ज। यहाँ पर नंगा पर्वत है, यहाँ पर नामचा बरवा पर्वत है, यहाँ पर कंचनजंगा है, मकालू है, माउंट एवरेस्ट है, मंसालू है, बद्रीनाथ, केदारनाथ, बंदरपुंछ, कामेत, ये सब महान हिमालय में ही स्थित है। तो इंपॉर्टेंट है सभी चीज़ें, याद रखेंगे आप। तो यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर बी सही होगा, म्यांमार में है अराकान योमा, याद रखेंगे। और अराकान योमा का ही पार्ट है अंडमान निकोबार द्वीप में जो पर्वत जो उभरा हुआ है। तो ये सब अराकान योमा का ही हिस्सा है, एक प्रकार से हिमालय का हिस्सा है। ये सब आप याद रखेंगे, जनरल क्वेश्चन है, याद होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुल्लू घाटी निम्नलिखित पर, किस पर्वत श्रेणी के बीच अवस्थित है? कुल्लू घाटी किस पर्वत श्रेणी के बीच में है? धौलाधार तथा पीर पंजाल के बीच, रणज्योति तथा नाग टिब्बा के बीच, लद्दाख तथा पीर पंजाल के बीच। एक मिनट, क्वेश्चन फिर से देखते हैं। कह रहा है कुल्लू घाटी किस पर्वत श्रेणी के बीच अवस्थित है? धौलाधार तथा पीर पंजाल, रणजोत तथा नागटिब्बा, लद्दाख तथा पीर पंजाल, मध्य हिमालय तथा शिवालिक हिमालय। सोचे किसके बीच में है? चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, धौलाधार तथा पीर पंजाल। भारत हिमालय के जो हिस्सा पड़ता है यहाँ वाला, इसको धौलाधार पीर पंजाल बोलते हैं। और उसी में कुल्लू घाटी जो कि हिमाचल प्रदेश में है, तो धौलाधार और पीर पंजाल की जो श्रेणी है मध्य हिमालय के अंतर्गत, उन्हीं के बीच में आती है कुल्लू घाटी, कुल्लू मनाली। तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आप किताब में देखोगे तो आप फिगर पूरा दिखेगा, आपको याद हो जाएगा। हाँ देखिए, हम आपको दिखाने का थोड़ा कोशिश करते हैं। आप ये मैप देखें, एक मिनट, इस मैप को ध्यान से देखें आप। ये मैप जो बना हुआ है, इसमें इधर का जो हिस्सा है, इधर मिलेगा आपको धौलाधार, उसके बाद पीर पंजल, तो ये वाला हिमाचल प्रदेश का हिस्सा है और इसी श्रेणी में कुल्लू घाटी मिलती है। तो ये पूछा जा रहा है कुल्लू घाटी किन श्रेणियों के बीच में? धौलाधार और पीर पंजाल के बीच में यहाँ कुल्लू घाटी है, पर्यटक केंद्र है, लोग यहाँ घूमने टहलने जाते हैं, तो उसी की बात कर रहा है। आप यहाँ देख लीजिए कितना मनोरम स्थल है, लोग यहाँ पर पर्यटन करते हैं, फ्लाइंग करते हैं, यहाँ देखो। और ये पूरा यहाँ पर लोग बस्ती बसा के रहते हैं, पानी के झरने, क्योंकि ग्लेशियर है, पिघलते रहते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ दर्शनीय हैं, देखने को मिल जाते हैं, अतः लोग यहाँ घूमने टहलने जाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, धौलाधार तथा पीर पंजाल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, कोशिश करिएगा गलत ना हो। निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? जरा सा भी अगर आप पढ़े हो तो गलती नहीं होगी। हिमालय, अरावली, विंध्य, सतपुड़ा। सोचे। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, अरावली पर्वत। अरावली पर्वत को अपशिष्ट पर्वत के रूप में जाना जाता है, एक वलित पर्वत है। और ये जब पृथ्वी पे चट्टानों का निर्माण और पर्वतों का निर्माण शुरू हुआ था, शुरू में पृथ्वी के जब निर्माण के बाद ये सब क्रिया शुरू हुई थी, जब अग्नि चट्टानें निकल के चट्टानें बना रही थी, तो आज से लगभग 300 करोड़ साल पहले इन पर्वतों का निर्माण हुआ था। तो ये अरावली पर्वत सबसे प्राचीन पर्वत है, एक चीज़ याद रखेंगे। अगर पूछे कि अरावली पर्वत के बाद सबसे प्राचीन, तो विंध्याचल की पर्वत पर्वत श्रेणियाँ हैं, उसके बाद सतपुड़ा है और उसके बाद हिमालय है। मतलब कि हिमालय सबसे नया पर्वत है, ये याद रखेंगे। और अरावली सबसे पुराना पर्वत है, ये याद रखेंगे, दोनों इंपॉर्टेंट है। ये दृश्य आप देख रहे हैं, ये अरावली पर्वत का ही एक दृश्य है। कितना मनोरम, कितना प्यारा है। हालांकि अब ये स्थिति नहीं रह रही है, धीरे-धीरे वहाँ के जंगल काटे जा रहे हैं, बीहड़ होता जा रहा है। हालांकि इस पर सरकार बहुत ध्यान दे रही है, लेकिन अभी पूरी तरीके से रोक नहीं लग पाया है। लेकिन फिर भी अरावली बहुत कट छट गया है। लेकिन एक अवशिष्ट पर्वत है। सोचिए कि ये जब आज से 300 साल पहले जब रहा होगा तब कितना ऊंचा रहा होगा, जबकि जब आज इतना ऊंचा है तो बहुत ही अच्छा है अरावली पर्वत। और इसी पर ही एक शिखर है जहाँ पर एक जैन स्मारक भी बनाया गया है। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी जो है उसका नाम है गुरु शिखर, इसको भी आप जानते रहेंगे। अरावली पर्वत की जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है गुरु शिखर, तो ये भी आप याद रखेंगे। वहाँ पर जैन मंदिर भी बनाए गए हैं, ये भी याद रखेंगे, क्योंकि राजस्थान में जैन धर्म मानने वाले लोगों की ज़्यादा संख्या है, तो इसको आप याद रखेंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी, और यहाँ पर 10 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आशा करते हैं कि आपका सब सही होगा। आपके जितने आंसर आए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एग्जाम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए।